जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज हमारी क्लास सेवन है HP police daily mix GK की, जिसमें डिस्कस करेंगे टॉप 15 प्लस क्वेश्चन जो कि हिमाचल police एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर आपने हमारे क्लास सिक्स तक अभी अभी तक वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाके आप वीडियो को ज़रूर देखें। HP police मिशन 2021 के लिए हमारी ये सीरीज़ स्टार्ट हुई है, जिसमें आपको सक्सेस लेनी ही लेनी है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट हो चुका है, जो कि आपको दिलवाए इसमें आप कवर कर सकते हैं अपने स्टेट और सेंटर गवर्नमेंट एग्ज़ाम को। सो जल्दी से जल्दी 100% श्योर सक्सेस के लिए आप हमारा श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, सोलन गोला किस सब्जी की किस्म है? तो Solan Gola is the variety of which vegetable? So Solan Gola जो है ये है हमारी टमाटर की एक वेराइटी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार कौन सा है? Which is the largest wild life sanctuary of the Himachal Pradesh. Himachal का जो सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य है वो है हमारा किब्बर, और ये पड़ता है हमारा लाहौल स्पीति में। इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ से बनते हैं, किब्बर जो है एक गांव का नाम भी है जो कि विश्व का सबसे ऊंचा गांव है। यहाँ से आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है, किब्बर जो है वो विश्व का सबसे ऊंचा गांव है जो कि पड़ता है लाहौल स्पीति में। और लाहौल स्पीति से भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है, लाहौल स्पीति हिमाचल का एक ऐसा जिला है जहां पर सबसे कम मात्रा में बारिश होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट वन है, धामी गोलीकांड की घटना कब हुई थी? When did the Dhami bullet incident happen? तो धामी गोलीकांड हुआ था 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। हिमाचल जीके का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रहेगा। नेक्स्ट वन है, Kangra चित्रशैली का मुख्य विषय क्या था? What is the main theme of the Kangra Chitra style? तो उसका जो सबसे मुख्य विषय था वो था श्री कृष्ण और राधा। नेक्स्ट वन है, हिमाचल का एलोरा किसे कहा जाता है? Who is called the Ellora of Himachal Pradesh? तो हिमाचल का एलोरा कहा जाता है मसरूर टेम्पल को, जो कि हमारा स्थित है डिस्ट्रिक्ट Kangra में। नेक्स्ट वन है, दूध का पीएच मान कितना होता है? What is the pH value of milk? तो दूध का पीएच मान होता है 6.6। पीएच की बात करें तो पीएच का मतलब होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। स्केल की बारे में अगर मैं बात करूं, पीएच की स्केल होती है जो कि ज़ीरो से, जो कि हमारी ज़ीरो से फोर्टीन तक होती है, और यहाँ पे बीच में होता है हमारे पास सेवन। अगर हमारी वैल्यू ज़ीरो से सेवन के बीच में आती है तब ये एसिड होता है, और सेवन से फोर्टीन के बीच में आता है तब इसे बेस बोला जाता है, और अगर सेवन एक्यूरेट किसी की वैल्यू आती है तो उसे न्यूट्रल बोला जाता है। तो पानी जो है उसकी वैल्यू सात आती है और नमक की वैल्यू भी सात आती है।
इसलिए पानी और नमक जो है ये हमारे न्यूट्रल हैं। अब पीएच वैल्यू ऑफ मिल्क की बात करें तो ये हमारा 6.6 है, लेकिन ये वेरी करता है, मतलब कि ये 6.4 भी हमारा हो सकता है। अब 6.4 और 6.6 जो है ये हमारे एसिड की फॉर्म में आते हैं, तो इसलिए दूध जो है वो हल्का सा एसिड की फॉर्म का होता है। नेक्स्ट वन है, पढ़ाई भी सफाई भी हिमाचल प्रदेश में अभियान किसने शुरू किया था? शिक्षा भी और सफाई भी आ, ये जो स्टार्ट किया था, एक चैंपियनशिप स्टार्ट की गई थी हिमाचल प्रदेश के द्वारा, ये स्टार्ट की गई थी एच पी सी ए के द्वारा, जो कि हमारा क्रिकेट एसोसिएशन है हिमाचल प्रदेश का, उसके द्वारा ये स्टार्ट की गई थी। नेक्स्ट वन है, विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी बीजेपी के अध्यक्ष किस राज्य से संबंध रखते हैं? तो दो क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट बनते हैं। सबसे पहले तो विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी कौन सी है? तो उसका नाम है बीजेपी। अब बीजेपी विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी इसलिए है क्योंकि बीजेपी में सबसे ज़्यादा मेंबर जो हैं वो जुड़े हुए हैं, इसलिए ये सबसे बड़ी विश्व की राजनीतिक पार्टी है। और इनके जो अध्यक्ष हैं, बीजेपी के अध्यक्ष हैं हमारे, वो हैं हमारे जगत प्रकाश नड्डा जी, जो कि संबंध रखते हैं हिमाचल प्रदेश के जिला बिलासपुर से। बिलासपुर से आपको एक और बात ध्यान रखनी है, बिलासपुर के कोठीपुरा में जो है वो हिमाचल का एम्स बनने जा रहा है। नेक्स्ट वन है, एकमात्र प्रधानमंत्री जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर भी रह चुके हैं। The only prime minister of India who has also the governor of Reserve Bank of India. तो भारत के एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जो प्रधानमंत्री भी रहे हैं भारत के और साथ में गवर्नर भी रहे हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, तो उनका नाम है मनमोहन सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द ग्रेट खली का संबंध हिमाचल के किस जिले से है? Which district of Himachal is associated with the Great Khali? तो इनका संबंध है डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से और इनका जो पूरा नाम है वो है दिलीप सिंह राणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष कौन हैं? तो करंट स्पीकर की अगर मैं बात करूं हिमाचल प्रदेश विधानसभा की, तो वो हैं वो हैं विपिन सिंह परमार, जो कि Kangra जिले से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? Currently who is the chief justice of Himachal Pradesh? तो हिमाचल प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश हैं K L Narayan Swamy. Next one है, रेड फ्लैग सेना अभ्यास भारत और किस देश के बीच किया जाता है? तो रेड फ्लैग जो Army एक्सरसाइज है ये इंडिया और अमेरिका के बीच की जाती है। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, राज्यसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? Who was the first chairman of Rajya Sabha? तो राज्यसभा के पहले अध्यक्ष थे वो थे हमारे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इनके नेम से काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं। राज्यसभा के ये पहले अध्यक्ष थे, भारत के ये दूसरे राष्ट्रपति थे और डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के नाम से ही 5 सितंबर को जो है वो टीचर्स डे मनाया जाता है। और अगर वर्तमान के मैं अध्यक्ष की बात करूं तो वो हैं हमारे वेंकैया नायडू, जो कि भारत के वर्तमान के उपराष्ट्रपति हैं। तो मतलब कि जो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं वही राज्यसभा के अध्यक्ष होते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें, इसमें आपको डे टू डे के current affair, HP police GK, study notes और साथ में जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। हमारा HP Police का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।